मकर रासी वालों का आज का रासी फल यणी की 5 अगस्त 2020 का रासी फल तो नमस्कार मित्रों आईए आज के बेडियों की सुरुआत करते हैं और जानते हैं कि आज के दिन आपके जीबन में क्या क्या होने वाला है लेकिन सबसे पहले मैं बात करने वाला हूँ 5 अगस्त 2020 के पंचांग के बारे में आज तिथी है दूतिया नक्षत्र है धनिस्ठा पक्ष है क्रिस्न पक्ष दिन है बुद्ध बार आज के दिन सुर्य उदे हो रहा है पांच बज के चौबालीस मिनट में सुर्य अस्त हो रहा है साथ बज के आठ मिनट में रितू है वरसा आज का दिन काल है तेरह घंटे 27 मिनट 43 सेकेंड का महिना है भादर पद आज के दिन सुभ समय नहीं है असुभ समय शुरू होता है बारह बजे पीएम से बारह बज के तिरपन मिनट पीएम तक राहु काल सुरू होता है बारह बज के 26 मिनट पीएम से दो बज के 7 मिनट पीएम तक आज के दिन दिसा सूल है उत्तर दिसा की ओर तो ये था आज का पंचांग इस वीडियो के लास्ट में आपके आज के दिन का भाग्य साली रंग भाग्य साली अंक और उपाई है तो आप उसे भी देखें सुनें और फॉलो करें ताकि आज के दिन आपके जीबन में कहीं कोई पड़े सानी कहीं कोई समस्या नहीं हो लेकिन उससे पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें इस चैनल को आप सबस्क्राइब कर दें और वीडियो को बड़े ही ध्यान से सुनें शब से पहले मैं बात करने वाला हूँ आपके सुवास्त के बारे में मित्रों शुवास्त के द्रिष्टी कोन से आज का दिन आपके लिए सामाणने से थोरा सा नीचे है आज के दिन आप खाने पीने की ऐसी चीजों से बचने का प्रयास करें जिस वस्तू में कोलिस्ट्रॉल की मातरा जयादा हो या फिर जिस वस्तू को खाने पीने के बाद आपका शुवास्त खराब हो जाता हो तो आज के दिन ऐसे वस्तूओं से आप दूर रहें यह आपके शुवास्त के लिए बहुत ज्यादा आवस्यक है वैसे अगर आपके धन संपती की बात करें तो पैसों के दृष्टी कौन से आपका शमय बहुत ही ज्यादा बिहतर और सांधार है आज के दिन आपके कामकाज में आपके काड़े छित्र में आपको मुनाफ़ा बहुत ज्यादा होगा और इस वजह से आज के दिन आपके जीवन में पैसों की कहीं कोई समस्या नहीं होगी इसके बाद है आपका घर पड़िवार तो पाड़िवारिक जीवन के दृष्टी कौन से भी आपका शमय अच्छा भी इतने वाला है आज के दिन आपके घर पड़िवार में सभी लोगों के शाथ आपका शमबंध बहुत ही ज्यादा बिहतर और सांधार होगा आज के दिन अपने घर पड़िवार में अगर आप कोई बदलाब करते हैं कोई पड़िवर्तन करते हैं तो उस बदलाब के वजह से आज के दिन आपके घर पड़िवार का माहौल बहुत ज्यादा सकारातमक रहेगा पॉजिटिव रहेगा और इस वजह से आज के दिन आप के पाड़िवाडिक जीवन में कहीं कोई पड़ेसानी नहीं होगी वैसे अगर आपके प्रेम संबंध की बात करें तो प्रेम शंबंध के दृष्टी कौन से भी आपका शमय अच्छा भी तने वाला है आज के दिन अगर अपने प्रेमी या अपनी प्रेमिका से आप मुलाका करते हैं तो मुलाकात के बाद आपका प्रेम शंबंध बहुत ही जयादा रोमांचक होगा और इस वजह से आज के दिन आपके प्रेम शंबंध में कहीं कोई पड़ेसानी नहीं होगी इसके बाद बात करते हैं कि आज के दिन आपके लिए भाग्यसाली अंक भाग्यसाली र अंग है सिलबर और सफेद आज के दिन आपके लिए भाग्यसाली अंग है दो यनी की टू इसके बाद बात करते हैं कि आज के दिन किस उपाई को आज माने के बाद आपका शमय बिहतर होगा तो उपाई है कि आज के दिन आप गेहूं और गुर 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 गौ माता को खिलाएं अगर आप ऐसा करते हैं तो आज के दिन आपके जीबन में कहीं कोई पड़ेसानी नहीं होगी तो इस वीडियो को आप लाइक कर दें इस चैनल को आप सबस्क्राइब कर दें और वीडियो को आप हड़ जगा सेयर कर दें तो हम सब मिलते हैं फिर एक नए वीडियो में धन्यवाद जैसी आराम राधे राधे